तो इस्टार्ट किया जाए चलो इस्टार्ट करते हैं यहाँ पर आज रस पढ़ना है और रस समन्दी जितने भी प्रस्ण आपके बन सकते हैं सब पढ़ने वाले हैं ठीके ना सभी को रादे रादे सभी को गोड मॉनिंग ठीके सभी लोग वीडियो को लाइक कर दीजेगा ठीके सभी लोग वीडियो को लाइक कर दीजेगा ठीके चलिए तो यहाँ पर कोशन आपसे पूछा गया है कि विभावा अनुभाव ब्यविचारी संयोगा द्रस निस्पति किस आचारे का विचार है मतलब इन्होंने कहा था इन्होंने कहा था कि जो विभाव अनुभाव और ब्यविचारी भाव इन सभी के संयोग से क्या बनता है रस की निस्पति होती है यह सब्द कहा था किस ने कहा था और जबाब क्या होना चाहिए जबाब हो जबाब आपका लापका है या आपके किस ने तो वही आपके का था भरत मुनी ने का था ठीके ना ये एक परिभासा है जो कि option कौन से होज़ेगा आपका भरत मुनी ने का था ठीके ना good morning सभी को good morning चलिए अगला प्रस्णा आपका दिया है कि वाक्यम रसात्मकम का अब्यम किस आचारी का कथन है यहाँ पर जवाब दिजीगा टूका जवाब दिजीगा सभी को good morning सभी को good morning very very good morning चले तिया पर टूका जवाब क्या जाएगा तो यह जवाब का दिया गया है किस ने दिया है तो आपकी wish सुनात ने दिया है ठीके right and close होज़ेगा डी होज़ेगा अगर आपने रस वाला topic नहीं द लिएगा अमर्स क्या है तो अमर्स क्या होज़ेगा एक संचारी भाव अमर्स मतलब कह सकते हैं कि जो संचारी भाव होते हैं वो आपकी body में थोड़े समय के लिए इसको अच्छे ले जाते हैं तो ऐसे को में रूलते हैं संचारी भाव जिनकी संख्या कितनी होती है तो की संक्य आपकी 33 होती है ठीक है याद रहेगा एक पॉइंट आपका होता है कि 34 नंबर का जो आपका कह सकते हैं कि संचारी भाव है आपका कौन सा है तो आपका कह सकते हैं छल ठीक है छल नाम का जो आपका 34 नंबर का आपका बनता है संचारी भाव वो आपके कभी देव ने कह बाता कि 34 वा जो संचारी भाव है ठीक है वो माना है कि इसमें आचार कभी देव ने माना तर 34 वा नम्मर के होते कितने 33 होते हैं ठीक है चलिए अगला प्रस्ण आप से पूछा गया है कहरा आप से बीर रस का इस्थाइवाव क्या है बीर रस का इस्थाइवाव क्या बनेगा फोर का जवाब दीजेगा फटा फट जवाब दीजेगा वीर रस का इस्थाइब हो क्या बनता है चलिए यहाँ पर आपका जवाब बहुत अच्छे बहुत अच्छे यहाँ पर बिल्कुल सही है फोर को अपसन आपका हो जगा सी यहाँ पर वीर रस का इस्थाइब होता है क् उत्सा निश्प प्रस्णाप का दिया गया है कि निम्निकित प्रस्ण में चार विकल्प दे गया है साई विकल्प का चैन करना है कर रहा है संयोग और वियोग किस रस के रूप है संयोग और वियोग किस रस के सूप है तो हमने आपको अतेतर संगार रस जो होता है संगा रस के दो पार्ट होते हैं तो आपके संगा रस के दो पार्ट कौन सा एक होता है संयोग और एक होता है वियोग ठीके ना एक में बिलान हो गया एक में बिच्वडान हो गया है ना चले option आपका A हो जाएगा अगला प्रसन आपका जाना, है ना, तो रस का समन्द होता है इस राध हातू से, ठीके, सद्धवाति उसे माना गया है इसका मतलब होता है बाहते जाना मतलब रस की निपपत्ती हो रही है ठीके तो जवाब कहाँ पर जाएगा आपका ए जाएगा ठीके, चले, अगला प्रशन बी यहाँ की करुण रस में चला जाएगा ठीके और सन अपका बी सही हो जाएगा अगला प्रसन आप से पूछा गया है कि करुण रस का इस्थाइबाव क्या होता है याप पर आड का जवाब दीजेगा फटा फटा फट जवाब दिते रहेगा और अनन्द से आपको यहाँ पर रस की अन्भूती भी मिलेगी मतलब पूरा टॉपिक आपको कंप्लेट भी हो जाएगा अगला प्रसन आपका दिया गया है कि चमक उठीशन 57 में वो तलवार पुलानी थी है ना इसमें रस का भेद बताईए यहाँ पर जवाब देना है दस नंबर चलिए गोड मॉनिं सभी को अब्रिवन सभी को गूड मॉनिंग चले तो यहाँ पर आपका जवाब बिल्कुछ सही है जहाँ पर जवाब आपका हो जएगा अपका बी रस हो जाएगा ठीके बी रस से भरी होई आपकी कविता है अपका एक सही हो जाएगा अगला प्रसन आप से पूछा गया है भयानक रस का इस्थाई भाव क्या है भयानक रस का इस्थाई भाव क्या बनेगा तो भयानक रस का इस्थाई भाव क्या बनेगा भई ग्यारक ऑप्शन राइट बिल्कुर सही जवाब है ऑप्शन राइट को यहाँ पर होजएगा बी नमबर अपका भय होजएगा ठीके चलिए, बहुत अच्छे, विल्कुल सही, अगला है कि सहस्ता कारू ने रस राज की उपाधी किस रस को दिया है, अर्थात कह सकते हैं कि यहाँ पर जो रस राज की उपाधी मिली है, वो किस रस को मिली है, और इसको भी हमने बताया था, है ना, बारा नमबर, तो बारा का लिए गया है, कहरा हाहा कार हुआ, करंदन मैं कठिन वज्ज होते थे, चूर पंक्ति में आपको रस बताना है, अगर आपने, अगर आपने रामाड पढ़ी है, और अगर आपने लंका कांड पढ़ा है, और जब कुम्मकरन आते हैं, है ना, तो यह जो हाहा कार वाल, आपक अगर रस आजएगा, ठीके, चलिए, अगला प्रसनापका दिया गया है, संगार रस का इस्थाईब बाउ क्या होता है, तो संगार रस के सिथाईब ब़क्ता ये कह सकते हैं, हम लोग रती कह सकते हैं, बहुत अच्छे, वेरी गुर्ड, चलिए, यहांपर ज़वाब आपक की हो जाएगा ठीक है चलिए अगला प्रस्णाप का दिया है सांतरस का इस्थाइबाव क्या बनता है तो सांतरस का इस्थाइबाव होता है आपका निर्वेध होता है क्या होता है सांतरस का इस्थाइबाव क्या होता है निर्वेध होता है आप्शन कौल सा हो जाएगा आपक तो जुगुपसा मतलब के सकते हैं कि घरणा है ना तो आपका वो जाएगा कौनसा option अपका D विभस्त रस होता है ठीक है इसका इस्थाइबाओ के बनता है जुगुपसा अर्थाथ के सकते हैं जिसे घरणा बोलते हैं ठीक है किसी जीज को जब घरणा आ जाती है ठीक है तो इस प्रकार से और एक पॉइंट होता है कौनसा या पर अब भी मिल जाएगा ठीक है अद्भूत रस का इस्थाइबाओ क्या बनेगा 17 नंबर में तो अद्भूत रस का इस्थाइबाओ क्या बनेगा 17 नंबर में चलिए बहुत अच्छे वेरी गोड बिल्कुल जवाब हारा नंबर में तो वियोग संगार में देखो प्रवास हो गया पूरुराग हो गया मान हो गया लेकिन मिलन है न तो आपको अगर सबकार्थ नहीं भी पता है तो आपको एक तो पता है कि मिलन तो नहीं हो सकता नहीं जहां वियोग हो विचड़ान हो गया बेरेक अप हो गय तो देखे कि इस रस को सभी रसों को रस्पती माना गया है तो रस्पती किसे माना गया है तो नीस का जवाब होगे कौन सा तो आपके यह नंबर आपके रस्राज यह से बोलते हैं हम लोग स्रंगार रस बोलते हैं ठीक है रस्पती या रस्राज यह बोलते हैं चले अगला प् सकते हैं कि बीर रस आप से पूछा है कि यह कविता कैसी बीर रस और इसका इस्थाइबाव पूछा है तो आप सिंपल सी पता है आपको कि बीर रस का इस्थाइबाव क्या होता है उत्सा होता है बोड़ी में उत्सा होना चाहिए और उत्सा होगा तो आटोमेटिक सब आपको सुकुन मिले है ना option आपका भी वो जगा कि साहित से मिलने वाली जो आपकी अन्भूती होती है उसे हम लोगों यहाँ पर कैसे हैं साहित में रसका अर्थ होता है ठीक है राधे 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 सुभी को सभी राधे राधे कह रहा है जो भाव मन में किवल अलपकाल तक संचरंड करके चले जाते हैं उन्हें क्या का जाता है मतलब आपकी बոडी में आते हैं थोड़ी द्यार रियक्शन करते हैं और इसके बाद चले जाते हैं 業 यह आपके होते क्या हैं तो इनको हम लोग बोलते हैं संचारी भाव जिनको बोलते हैं संख्या कितने होती है तो आपकी 33 होती है ठीके 33 होती है चले इस प्रकास से option आपका सी हो जाएगा ठीके अगला प्रसन आपका दिया है कि किस भाव की परिपक कवस्था को रस कहा जाता ह किस भाव की परिपक वस्था को रस खा जाता है तेशन वाले में क्या जवाब आजाएगा तो याद रए कर पह को की आप समझें रहे किया था भई जैसे अवस्था वस्था ऑती है तो आपकी बोडी मतलब चाहे वो सोक हों चाहे को छुबई हो जैसे आपकी स्थार हाँ पर कia αυτे प्रका उते हैं तो आपके अंडर समझें आ गया हैना चले अगला अगला प्रस्णाप को डिया है कि कुरुछेटर कविता में मुख दो आट सिर्ट न fact कु कुरुछेटर में हैं मतलब के यूद्ध का मैदान है और यूद्ध के मैदान का प्रस्ट करुषियों की बीड एक सनचारी भावों की कुल संख्या कितनी होती है संचारी भावों की नहीं चितनी होती है यह पर 25 जुगा देना है संचारी भाव की संख्या कितनी होती है तो राइट अंसर आपका का पर चला जाएगा और सना पका भी आपकी 33 हो जाएगा ठीक है 33 हो जाएगा जो लोग पहली बार जुड़े उनको बता दें कि पहले हमने बेसिक कंप्लीट करा दिया है लगभग सभी चैप्टरों का जो बा अगला पर साम से पूछा गया है कि भारत के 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 रसूत में नहीं किया है अगला दिया है भारत मुनी के अनुसार रसों की संख्या कितनी है भारत मुनी के अनुसार रसों की संख्या कितनी है आपर जवाब दिजेगा अलंकार भी करवा देंगे राहुल जी अलंकार भी करवाएंगे सब टॉपिक करवाएंगे परेशान नहों यह सब टॉपिक करवाएंगे ठीक है तो भारत मुनिके अमसार रसों की संख्या भाई कितनी बताई गई है तो आठ बताई गई है उन्होंने कह सकते हैं जो सांत रस है ना उन्होंने सांत रस को नहीं लिया है ठीके ना तो अप्सनाप का यहाँ पर ए हो जेगा अगला दिया है क्रोध किस रस का इस्थाइब आओ है तो वही क्रोध किस रस का हो जेगा या आपके रोध रस का ठीके र को हो रत नारे हमने आपको एक पॉइंट बताया था कि जब भी कभी भी आपको मांस सब्द मिल जाए मांस हड़ी है ना यह सब्द आपको मिलता है कहां पर मिलता है तो यह आपको मिलेगा ऑप्शन राइट आपको 29 को अप्शन होजेगा आपके अद्भूत रस्में ठीके न आपको यह रुख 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 र अगला प्रस्ट आपका दिया है कैर आप से केसा कही न जाय न जाएका कही है देखा exists एक आपको आपको पता है कि अद्भूत्रों और आपको होजए से श्युद्ध नहीं होता है कि हर चीज़ आपको आए है ना कुछ तुक्के से भी चलती है और कुछ बहुत हार्ड होती है जिसका आर्थ हमें पता ही नहीं है तो उसको एकजाम में छोड़ना भी पड़ता है ठीके ना इस प्रकार से आपकबी हो जेगा अगला है किस रस का इस्थाय भाव निर्वेद होता है किस रस का इस्थाय भाव निर्वेद होता है कि सीटी बजा रहा है आप मौर्निंग में है ना सीटी तो बजाएंगी वह कूड़े वाला है ना वह कूड़े वाला है ना कूड़े वाला गाना भी चलता है हमें तो बड़ा आनंद आता है जब बहीया भा का है कि निस दिन बर्सत नैन हमारे इस पंक्ति में किस रिसका वर्डन हुआ है 32 नंबर तो यहां पर देखें बात आपकी हो रही है कहां कि यह हो रही है जब उधो जी जाते हैं ना उधो को वो बताती हैं कौन जो आपकी ब्रची सक्षियां थी ठीकें तो उन्होंने कहा कि जब सिक रस भगवान गए है तब से हमारे आँखों से सिर्फ क्या है कि सिर्फ आशु ही आशु है यहां था बियोग होगा और बियोग जो आपका पार होता है कि इसमें होता है आपकी संगारस में क्योंकि हमने बता है संगारस के दो पार होते है एक होता है संग होता है पर जाएगा और चला जाएगा जहाए किस रस्कुर रस राज कहा जाता है तो जवाब कहांपर जाएगा जवाब हो जाएगा आपको हो सकता है बार-बार रिपेट भी होंगे लेकिन आपको रड़ जाना है ठीक है चले गुड मॉनिंग गुड मॉनिंग चले यहाँ पर देखो विस्मे इस्थाइब आप जो होता है वह आपके अद्भूत रस में होता है अगला है रस सूत्र के जनक आपके कौन से हैं 35 नमबर में रस सूत्र के जनक हैं आपके कौन से हैं तो रस सूत्र के जनक हो जाएंगे कौन भई 35 को आपके भरत मुनिक का जाता है अगला दिया है कि भारती वरती का संबंद किस रस से है तो याद रखे भारती वरती दिया है इसका जो संबंद आपके हो आपके अगला दिया गया है कि भाव जिसके हर्दय में रहते हैं उसे क्या कहते हैं तो यह वाला जो थियोरी है थियोरी वाला पॉइंट आपका दिया है भाव जिसके हर्दय में रहते हैं उसे आस्रे कहते हैं आस्रे कहा मिलेगा जिसके हर्दय में रहते हैं उसे आस्रे कहते हैं आस तो गिर्धर गोपाल दूसरों ना कोई जाके सिर्मोर मुकुट मेरों पति सोई हैना मीरा जी नहीं यहाँ पर कह सकते हैं कि स्रंगार रस की तरीके से परिपूंड कर दिया है और इसमें भगवान को एक अपने पती की रूप में माना है ठीक है ना तो इस प्रकात से 38 को अप प्रसनाप ने पढ़ा भी है और ना भी पढ़ा होगा तो दो-तीन बार जब पढ़ेंगी तो आसानी साब को रड़ भी जाएगा ठीक है अगला प्रसनाप का दिया गया है निम्लिकित में से कौन सर रस विभस का विरोधी है देखो हमने इसको बहुत इच्छी तरीके से ब सकते हैं कि लोग कन्फ्यूज हो जाते हैं विभसरस दिया है विभस मतला अपता है घरणा होता है अब बताए गरणा को किस से में कल दें जिसमें से प्यार में बदल जाए हना एक तरफ गरणा है एक तरफ प्यार है तो यहाँ पर आपका 40 का जवाब क्या बनेगा तो 40 को कि लिए अगला प्रस दिया है कि रह रोध दरस का क्या होजएगा और आपका 40 का घरणा की बूंकी कैसे रहे री बतिया सुनद रूखी यहाँ पर जो पूछा गईயर रस आपका कौन सा है तो 42 का जवाब क्या पर जाए गा तो यहाँ पर अखियां हरी दर्सन की भूख है मतलब कह सकते हैं वियोग हो चुका है और अब मिलने का इंतजार कर रही है इंतजार कर रही है तो यहाँ पर जो आपका आजएगा किस में आएगा वियोग स्रंगारस में आएगा है स्रंगार रस लेकिन कौन सा वियोग स्रंगार आपको हो जएगा ठीक है चलिए अगला प्रस्ट आपका दिया है कि प्रियुक्त रस के लिए सही विकल्प बताना है करे हे खग मरग मरधुकर सेनी तुम देखी सीता मरग नेनी है ना तो यहाँ पर जब सीता जी को रावन हर करन कर लेजाते हैं तब रामजी हर एक पेड़ों से पत्तों से उन से पूछते हैं हैं तो वहां पर कभ जब होता है तो बयर बहुत ही तो Measure कौनसा हो जएगा option c वियोग स्रंगार स्वार्त को हो जाएगा ठीक है चलिए अगला प्रस्चन आपका दिया गया है कि देख सुदामा की दीन दसा करुणा करेके करुणा निद रोए है ना तो भी हाई स्कूल का तो सब से कह सकते हैं हरा भरा यह कोश्चन आपका है हाँआपका है और यहाँ पर यहाँ पर याद रहते हैं तो यहां पर याद रहते हैं और खुछ आपको लिखोगे तो थोड़ा और अच्छे सकते नम्मर दे देता है पुराने ओल्ड फैंसन वाला वही है पर दे दिया जाए अना देख सुदामा तो थोड़ा सके सकते हैं कि ग्रामनर कहेगा रहे वही चीज आ गया अना कुछ नया लिखना चाहिए कभी भी एक्जाम के बोर्ड में बैटो तो कुछ नय चीज नय उधारन लिखो तो उसको भी समझ में आया और नहीं बच्चे कंदर टैलेंट है चले अगला प्रसन का दिया है कि निम्लिखित पंक्तियों में कौन सर्रस है करा है बत्रस लाला चलाल की मुरली धरी लुकाए सौं करे भावन हसें दायन कहे नटी जाए मतलब यहां पर आप से पूछा गया है पूछा ग है सेखतें यहां पर जवाब का आए कंसा रंगा रस टिक नव करेंद हो जाएगा ठीक है कसा है ईकलर अगला पर से पूछा गया है कि कि पन्क्ति में रस आपको बताना है shining एसमबर में कहना है हिमाद्रि तुंगु स्रंगसे प्रभुध्ध सुद्ध भारती स्वयं प्रभासमुझ जल्ह सुतन्ता पुकार्ति और भाई सहाब जब भी आपको पूछे सुतन्ता की बात आगी है और जब सुतन्ता की बात आ गई है तो यहां पर पर जवाब कहां पर जाना चाहिए तो आपका जवाब आपका बीर रस में हो जाना चाहिए ठीक है यहाँ पर जब सुतनता फुकार्ती आपकी अंदर एक ज्वाला आटोमेटिक भड़क पड़ेगी कि हमरे अंदर मितलब एक भीरता का उत्साग नाम कि भाव आपका आजाए अगर आप पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और अगर आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक भी जरूर करें ठीक है ना और आज पूरा कॉल्ट करना इसे पूरे चैप्टर कम्प्लीट कर लेंगे हैना तो बार बार से काम करतम हो जाए मेरा प्राण प्यारा काँ है दुख जनिद्मीद्वई सहारा कांए यहाँ पर दिखो दुख है और गोद हिय तो कर दुख जाएंगे खियाने तुश्य कोई बीड़ी हो जाए ता तunu हम ठैसे कुर्च और निसस् hogyan अगला प्रस्टन आपका दिया गया है कि सूर्दास के पदों में कौन सा रस नहीं पाया जाता है सूर्दास के पदों में कौन सा रस नहीं पाया जाता है बहतरीन कोश्चन आपका याद रखेगा इसका उन्चास का जवाब का बनेगा कौन सा तो यहाद रखेगा कि यहाँ पर आपका A होज़ेगा, मापकर यी B होगा भयानक रस, याद रफेगा कि सूर्दास के पदों में भयानक रस कभी नहीं पाया جाता है, और याद रिखे वात्सल रस समराड कों़ाजाता है, याद रिखे यह प्वłemट याद रिखेगा, भी मिलेगा भी कि एक और अजगरह लगी एक और मरगराय विकल बटो ही बीच में परियो मूर्चा घाय तो अब वही इस्तिती आ गई कि कोई विक्ति जा रहा था एक तरफ अजगर आ गया एक तरफ मगर मच्छा गया ऐसी इस्तिती क्या हो जाएगी डगमागा जाएगी अगला प्रस्णाप से पूछा गया है कि बारन बाजी सरत्या थी इसमें पूछा गया है कि आपका होगा कौन सा होगा तो यहाँ पर जो आपका दिया गया है आपका रोध दिया है मतलब गुसा वाला आपको यहाँ पर दिया गया है ठीके तो इसका जो क्यावन का जवाब आपका बनेगा आपका बी होजएगा ठीके इसमें से कौन है आपका यहाँ पर बी होजएगा रोध दिरस है ठीके और कौन सा है आपका इसमें से आपका प्रस्ण आपका है कि अधरों में राग अमंदर पिये अलकों में मलजेज बंद किये तो अब तक सोई है आली आखों में भरे विहागरी पंक्ति में जो आपका लंकार है आपका कौन सा लंकार है तो यहाँ पर एक भारे की साब से बूल दिया गया है जो कि एक स्रंगारा साब का होजेगा तो तिरपन का जवाब यहाँ पर जवाब का होजेगा ए नमबर होजेगा स्रंगारा साब का होजेगा ठीके ए नमबर आपका होजेगा इसका विस्किन सोट ले लिजेगा अगला है विप्रलम अलंकार है ना विप्रलम अलंकार है मतलब करे सकते हैं कि जब रोने वाला आपका होता है वियोग वाला ठीक है विप्रलम अलंकार मतलब करे सकते हैं आपका करे सकते हैं कि जो वियोग संगार आपका होता है ठीक है और अगला प्रसना आप से पूछा गया है यहां 55 का जवाब को हो जएगा यहाँ पर देखे यहाँ पर मानो हवा के जोर से अर्था आपके सकते हैं कि यहाँ पर आपका रोध दरस हो जएगा C नमबर हना उस काल मारे क्रोध की तनकापने उसका लगा मानो हवायो के जोड़ से मतलब जो हमने बता है था क्रश्म और जुन के समझे समवाद हुआ तो आपका रोध दरस आपका यहाँ पर पूछा गया है कि रोध दरस हो जाएगा इसी इस्तिती में आपको क्या मिलेगा ऐसी इस्तिती में आपको क्रोध ही मिलेगा तो क्रोध मिलेगा तो उसका रोध होता है समझे मैं इसका अर्थ क्या होता है मतलब क्या होता है जब विरुधी पच्छ दौरा कोई विव्यक्ति को यह समाच को यह देश को धर्म को अपमा प्रकास से आपको टॉपिक मिल भी रहे हैं तो देखो यह पूइंट आपको पूरा आपके सकते हैं जो हमने पहले कविता बता दिया था न वहीं सेर वागएरा और आपके जो मांस उजए वह इसी के पूरी कविता है लगबग वही है पर आपका होगा तो यहाँ पर आपका 56 का जवाब कौन सा जाएगा तो यहाँ पर बिभस सा रहा है सभी का बिभस सा रहा है क्या सही है जी बिल्कुल सही है यह बिभस रसका है यहाँ पर आपका कह सकते हैं कि वही जो आपका सियार है और किसी डेड़ बोड तु दानी हो भिखारी इसमें पंक्ति में पूछा गया है तो यहां पर एक भगवान के लिए कि तुम जो हो तो मतलब की कहिसे हैं कि जब भक्ती होता है ना तो कहते हैं मैं तो अकिंचन हो मेरे पास कुछ नहीं है ना पूरी तरीके से भगवान के उपर सद्धा रखते हैं तो यहां पर भक्त और भगवान के बीच एक पॉइन पॉइंट आपका लिखा गया है अगला दिया गया है कि सुनता ही लखन खुटील भाई भाई हैं यहां पर अथ्धावन का जवाब क्या बनेगा यहां पर पंक्ति मी जो आपको आपको आप में होगा है जवाब 35 जवाब का नेहीं और कभी पॉंट और होता है कि यहां पर किसकते हैं कि जैसे परस Pen ने संवाध है था परस्राम जी ने तो वहां लेकिन आपको दिया नहीं गया है तो यहां पर कह सकते हैं एक ऐसी स्थिति को दरसा दिया गया है यहाँ पर उंको अंदर बीरता आई होगी तब यह से बोला है तो option के अंसार रख दिया गया आपर ठीके ना तो वैसे आपका रहाद रस होना चाहिए option में बलके है नहीं तो simple सी बात हम लोग किसे बोल देंगे बीरस को बोल देंगे ठीके चले अगला प्रसना आपका दिया गया है कि सीता जी के पंक्ति में जो आपका रस है वो आपका कौंसा है तो आपको जब भगवान राम गय थे और सीता जी उनको उपवान में मिली थी अपको पता है कि स्रंगार रसी होगा अगला प्रस्ण आपका दिया है कि छल नामक 34 संचारी भाव मनाने या मानने वाले जो आपके आचार है वापके कौन है इसको अब यह भी आपको बताया था है ना तो जवाब यहाँ पर बिल्कुछ सही जवाब है very good very good बिल्कुछ सही जवाब है सांट कउप्सन राइट आपका जवाब यह थे कभी देव ने यहां पर 34 समवे संचारी भाव माना है वो यह सो होता कितनी संख्या है तो संख्या जो आपकी होती है कितनी तो आपकी 33 होती है अगला प्रसना आपका है कि रश सिद्धान्त निम्रिकित में से नागेंद्र जी के है ठीक है dai रस प्रवरतक माना गया की तो भारत मूंहीं को मना गया है ठीक है तो साहरदय की ओधार्वरत की संप्रद podem से संब्धित है साहरदय की और रस में आएगा या आपके रस में आएगा क्योंकि हम लोग पढ़ रहे हैं तो यह आप लोगों ने आप लोगों ने हाइस स्कूल में इस प्लसभारफ सा को जरूर लिखा होगा कही कि यह पर संकर भगवान की वारे में पूरी वर्डण किया गया है तो यहाँ पर जो आपका होता है हास रस होता है ठीक जे इसे GP원이 पूछा गया है कि करूणे क्यों रोती है उत्तर और अधिक तु रोई मेरी भी भूँति तो उसको भोगूत पूँ कहे कोई मैं से रस पूछा गया है पैस कण का जवाब पूछा गया है कि आपसे रस के कितने भेद हैं चले चांचट का जवाब देखते हैं कि चांचट का जवाब किसका किसका जवाब बिल्कुल से यहाँ पर आएगा चांचट नमबर चले चांचट का जवाब यहाँ पर चले जवाब आ रहे हैं चांचट का सी आ रहा है किसी का चले, very good, very good, यहाँ पर जवाब छांचट का C ही आ रहा है, किसी का भी आ रहा है देखे, हमने बताया था, रसके अगर नार्मल सी बात करें, तो रसके आए जो आपके भेद होते हैं, वो आपके कितने होते हैं, C होते हैं, आपके 9, ठीके, 9 होते हैं जब पूचा है भरत मुनी के अंसार, तब आपको बताना है कि 8 होते हैं, ठीके ना, नार्मल से पूचे के तो आपको 9 ही बताना है, ठीके ना, और जब भरत मुनी के अंसार बुलेंगे, तब 8 बताएंगे, क्योंकि भरत मुनी ने सांतरस को नहीं माना है, ठीके ना, तो इस विभाव, अनभाव, संचारी भाव और आपका इस्थाई भाव चारी तो होते हैं क्या क्या होते हैं विभाव, अनभाव, संचारी भाव और आपके इस्थाई भाव तो जवाब कहां पर चला जाएगा तो जवाब आपका सरसट को जाएगा उप्शन राटिव का सी आपकी लूगतों किल्यार हो गया चले अग्राइब से पूछा गया है का रहा है का रहा है मेरो止 मन अनंग काह क्रोशप पर जैसे वγαज पर आजए मतलब यहां पर भी ऑलाएं में आसकbbles ऴर्वान के थी लाइं उसका चार कर रहा है सी हो जगा भकति रस आपका हो गए यहां पर पीर मेरी कर रही गम हीन मुझको और उससे भी अधिक तेरे नयन का नीर रानी और उससे भी अधिक हरपाओं की जंजीर रानी कुछ पॉइंट आपको जरूरी नहीं है कि हर एक पॉइंट आपको आएंगे ठीक है और अगर आप नोट कर लेंगे तो अंवीद नहीं कि फिटनी कोषिण आपको ले लिए हैं तो दो तीन में बार आएगा तो पूरा रट जाएगा कह रहा है आपसे कि इन पंक्तियों में रस का विगोड पूछा। कितनी कोश्चन है तो भी हमारे थंबल में लगभग जितनी कोश्चन लिखे होती है लगभग 25 कोश्चन आपको मिलेंगे पूरी तरीके सरई जाएगा जिन वस्तों को देखकर इस्थाई भाव उत्पन होने लगता है उसे क्या कहते हैं तो उसे उत्दीपन भाव बोलते हैं परिभासाओं का स्क्रीन शॉट लेते रहेगा क्योंकि यह परिभासा हैं आपको मतलब दिक्त कर सकते हैं आदर तो आपको रट जाएगा लेकिन ये आपको कह सकते हैं हमेशा क्या होंगे ये परिभासा हैं और परिभासा से डारेक्ट कोशन आपके बनते हैं ठीक है और अगला प्रसन आप से पूछा गया है यहाँ पर आप से पूछा गया है कह रहा है कह रहा है इन पंक्तियों में कौन सा कावबे गुड़ है हिम प्रशनाम का दिया गया है कि बाल सदा सुक निखरे जसोदा पुन्य-पुन्य नंद होना चाहिए नंद बुलावत अचरा तले ले ढकी सूर के प्रभू मैं दूधु पिलावती तो यहां पर आपको करश भगवान और यह सोदा जी की बात हो रही है और यहां पर जो आपका जाती है तब उसमें मतलब आश्चर हो जाती है कि वहीं उदारण का मिलता है जो आपको आश्चर वाले मिलता है लेकिन वहींसी आपको हमेशा मिलेगा वासली ही मिलेगा अगला है चमा कुठी संटाशन 1757 की व्यवत्तलवार पुरानी थी बंदेली हरबोलों के मुखहंमन सुनी कहानी थी एना खोब लड़ी मर्दानी वो तो जहासी वाली रानी थी तो जवाब सिंपल सी बात है कि आपको पता है कि ये बी रस का उधारण है और सुनाप का डी हो जएगा अगला प्रसनाप का दिया है निम्लिखित पंक्तियों में कौन सा रस है सुनत लखाने के प्रसनाप से पूछा गया है आपसे कह रहा है यहां पर देखो यसुदा जी के आंगन की बात हो रही है कि उनके यहां पर मतलव जोलते संग्मरमर की पर्था लगे हुए है उसमें से उनकी चवी दिखाई दे रही है चारो तरफ वो उनको पकड़ रहें दोड़ड़ कर त आपको भी अगर कोई चोटा बच्चा है तो इसी स्थिमा आपको आनन्द आएगा तो यहां पर के सिकते हैं कि बच्ची के परति आपको एक ही प्रेम होगा वो भी होगा वासल रस ठीके ना ऑप्शन कॉन से हो जगा अगला परसनाप से पूछा गया है स्रंगार रस की दो प्रकार होते हैं संगारगार से कोनं कौन से प्रकार होते हैं तो आपका जवाब कहाँ प्रकार पहुंच जाएगा तो सबस्तर प्रकार रहे 있지 जवाब हो Henry अब भी संयोग स्रंगार होता है और अब भी हो जएगा अगला प्रस्ण आपसे पूछा गया है कि सूरदास को किस रस्क समराट कहा गया है और इस प्रस्ण को भी हमने जवाब दिया है आपको अगला प्रस्ण आपसे पूछा गया है कि संसार की असारता के कारण वैराग से उत्पन जो होती है यहाँ पर वैराग दिया है और वैराग सब्दे कब मिलेगा जब आपकी सांती मिलना याँ था जब कोई व्यक्ति वैराग हो जाता है घर छोड़ देता है ऐसे स्थिति में उसको शानती के लिए जंगल बगयरह चला जाता है, तो वैरा गिश्धिती आपके सानती रस में मिलेगी, ठीके, अगला प्रिस्णा आपका दिया है, कि डस्वभ और ग्याराव रस हैं और ग्यारावच रस हैं, तो यहाँ पर कहसे हैं, कि यह जो आपका रस होता है कौन सा, वातसलास और दूसरा होता है भक्तीरस। तो याद रहिए tis प्रकास भी प्वेंट आको गिलेर होगा होगा। अगला दिया गया है कि उधर गरजिती सिंदु लॉहरिया कुटी लेकाल के जालों सी चली आरई फेन उगलिटी फण फैलाए ब्यालों सी तो यहाँ पर कह सकते हैं कि जो आपका है एक भयानक इस्तिति आपको दर्शार है यहाँ पर भयानक इस्तिति है जो कि ओप्शन काँ पर हो जाएगा एक क्यासिक ओप्शन सी हो जाएगा भयानक रस हो जाएगा अब यह question दो बार मिलेगा तो आपको रड़ जाएगा ठीके अगरा प्रस्टन आपका दिया है कि बीर रस में सैयत भाव से रहता है क्योंकि बीर उत्साही होते हैं कुरूधी नहीं मतलब यहाँ पर पूछा है गुण किस प्रकार का 82 नंबर में 82 वाले गुण में जो आपका होजा कौँसा ओज वाला अभी हमने देखो इसके पहले यह बीर रस को दरान दिया था तो वहाँ पर ओज मिला था तो बीर रस में आपको ओज गुण मिलता है ठीके और गुड मॉनिंग सभी को गुड मॉनिंग सभी को जैहन सभी को राधे राधे करे आपसे कि यह मानो मन में बीज रूप में चिरकाल तक अचंचल होकर निवास करते हैं यह संसकार या भावना के घोतक हैं किसके बारे में कहा गया मतलब कि ये मानो जो मानो क्या होता है ना मानो मन में बीच की रूप में बो देते हैं ठीके ये चीज बीच की रूप में बो देते हैं और इस चिरकाल मतलब अनंत समय तक ये आपके चीज़ें आपके दिमाग में बैठी रहती है ठीक है न और कभी-कभी आचानक आपकी बातों को याद कर आपके अंदर क्या होता है हसी जी सी आ जाती है या उस चीज को देखकर गुस्सा आ जाती है तो यह जो चीज होता है उससे हम लो बोलते हैं क्या भाई तो 83 को प्सन रेट अपका हो जगए आपर B इस्थाई भाउ तो इस्थाई भाउ मतलब के सकते हैं कि अगर किसी कोई प्रकार उधारान आपको है याद है तो क्या होगा उधारान गर आपको याद होगो तो बहुत समय तक याद रहेगा और जब भी आप याद करोगे तो आपको एक कर सकते हैं क्या ना इस्थाई भाव बस गया है पूरी तरीके से आपके अंदर इस कारण से ठीक है यह अनंतिकाल तक आपका होता है ऐसा नहीं कि आपने पढ़ा था वो और इसके बाद उसको दूसरा याद आ जाएगा नहीं यह जो आपके हंदरा में सब बैठ जाती उसका इस्थाई भाव होता है ठीक है अगला प्रस्था आपका दिया गया है कि यह इस्थाई भावों का उत्भोधन करते हैं उन्हें अस्वाध योग बनाते हैं यह रस के उत्पत्ति में आधार भूत माने जाते हैं किसके बारे में परिभासा है कि कि की बारे में यह विभाव होती है कि है इस्थाई भाव का उद्भोत करते हैं यह हम लोग रशेंब करते हैं कि आधार से से होते हैं तो आपका जवाब अपका पर जाएगा 84-85 पचासी कोप्षन पचासी कोप्षन आपको यह वाला इस्थाईवाओ विभाओ अनभाओ संचारिवाओ यह आपकी चार होते हैं और यहीं अभी आपको बताया ऐखेख़े अगरापन आपको याद है तो आलंबन हो सकते मैं किए जिसका सारा उनisch पर जागरत होता है उसे आलंबन विखाऊ-疫वाव कहते हैं इस जिसका ज़वाब आपका जाएगा आपका State डी नंबर आपका ओजएगा लिकिन लास्ट में क्या उद्धीपन है यहां पर आलम्पन जिसका स्रूय होता है जिस पर इस पर यह स्रूय जाता है ठीकिन कहाँ पर अपका दी हो ज़ए तो दीखो सिंपल सी बात है कि आपने जो भी पढ़ा होगा अच्छा ही पढ़ा होगा यहाँ पर दिया है काव को देखने सुनने से अनदी के अनभूती लेकिन अगर आपने परिभासा पढ़ा है अमारा वीडियो तो उसमें हमने बताए था काव को पढ़ने प देखने से जवाना अनदी कर्ण भूती होती उससे रस कहते हैं यह परिभासा आपके होगी ठीके चलिए अगला प्रस्णा आपका दिया गया है कि रस का नाम पूछा गया है कि स्री कृष्ण के सुनवचन अरजुन छोब से जलने लगे सब सील अपना भूल कर करतल यूग यहां पर यह नमबर कृष्ण ठीक है अरजुन को कृष्ण को कृष्ण आता है हुबांड शला देते हैं तो ऐसी स्थितिक वर्ड़न किया गया है जो क्यों प्रस्णा पर हो जगा आपका ए नमबर ठीक है और अगला प्रस्णा आप से पूछा गया है कह रहा है कि स्रुआण खिऑ अनद प्राप्थ होता है कि क्या रस प्रसा दिया गया है कि है सार ठे है दिरुड क्या दिवंद भी आकर अड़े है खेल छत्तरी बालकों का ब्यू भेदन कर लड़े तो भी ब्यू भेदन अर्थात आपने देखा लड़ाई सब्दाव का भेदन आपको जो मिलेगा एक चक्रवियू की वैसी बात कर रहा है जो कि यहां पर आपका बी रस आपको बड़न हुआ है ठीक है बी रस प्रकासिती अब्यक्त करने वाली जो आपकी आश्राई की चेश्ठाएं होती है उसे हम लोग अनभाव कहते है एक 90 का जवाब जो आपको हो जएगा एह हो जएगा इसके स्क्रीन्सोट लेजिएगा बाद में इसको लिखते रहेगा पढ़ते रहेगा ठीक है इसका संचारी भाव क्या हो जाएंगे संचारी भाव को पुष्ट करने के लिए निमिस्त होता है और तुरंत लुप्त हो जाते हैं उससे हम लोग संचारी भाव कहते हैं जो की जवाब यहां पर ए नंबर बिल्कुल सही दिया गया है तो बानमे कभी आपसन आपका ए सही हो चूटे-चूटे बच्चे लेंगे ना तो चूटे-चूटे-चूटे बच्चे की गरवाद करते हैं तो वहां पर आपको रस यन भूति कौन सी आएगी यहां पर आपको कॉठिंग इनबुच लेगा अगला प्रस यहांपशन आपका दिया गया है कि लागी बून्द बी इसके पहले यही अपको दारान पूरी तरीके से मिलता है ठीक है अगला प्रस्णाप का दिया गया है निम्लिखित पंक्तियों में कौन सा रस है क्या रहा है हाई राम कैसे जहले हम अपनी लज्जा अपना सोक गया हमारे ही साथों से अपना राश्पिता पर लोग तो यहां पर जो 95 है यहां पर जवाब जो जाएगा कौन तो करुण रस की बात किया है तो यहां पर सिंपल सी बात है पढ़ने से आपको पता चल गया है कि यहां पर आपके करुण रस की बात हो गया है ऑप्सन कौन सा डिया ठीक है अगला प्रस्णाप का दिया गया है निम्लिखित वीरस में ओजोता है और इसमें वासल में आपका माध्र गुढ़ होता है अगला प्रसनाम से पूछा गया है निमनिक पहंत्यों में कौंसा गुढ़ है लिगो बीरस आ गया और वीरस की बात करता है तो जवाब कहाँ पर जाएगा 97 में तो आपका जवाब आपका जाएगा डी में क्योंकि हमने बता है जब वी रस होता है तो वहापवर आपका ओज गुड़ होता है ठीक है तो आपका कंभे जैक कॉशनस ओजए काूब सा और दी होज माधर गुड़ आपका हो जाएगा ठीक है अगला प्रस्ट्र आपका दिया गया है कि साहित में प्रिशिद्ध नौरसों में अंतिम रस माना गया है किसे माना गया है तो यहाँ पर आपका जवाब आपका जाएगा सांतरस को हमने बताया था ना अंतिम किसे माना गया है सांतरस को माना गया है ठीक है ना option कौन सो जाएगा बी हो जाएगा अगला प्रस्णा आपका दिया गया है इका इस्थाई भाव है माता पिता का अपने प लग ही नग आ सकते हैंते हैं यहां पर जकुछा इसे न थिंपाल बात्त ही शुक पावेशा कर जहा है अगला प्रसनाप का दिया गया है एक उदारान कोई सायथ अच्छा चलिए बीकल्प आपको चुना है मतलब यहां पर जो आपका आनन्द सुरूप ब्रम्मा है मतलब कैसम इस इतनी आनन्द की अनभूती प्राप्त होती है इस प्रकास से जवाब कोन हो जगा सी हो जगा आनंद सुरूप ठीक है अगला प्रस्णाप से पुछा गया है कि आपसे भाव दसा के कारण वचन में आय परिवर्तन को कहते हैं अगरा प्रसना आपको पुछा गया है, रादे रादे सभी को रादे रादे, कह रहा है, दीप सा मन जल रहा, इस पंक्ति में वाचक है, तो हमने आपको बताया था कौन सा रूपक अलंकार, तो यहाँ पर जो सब्द सा सब्द आ गया है, क्योंकि रूपक अलंकार को द्वार अगला प्रस्णाप का दिया है माधूरी गुड किस रस में प्रयोग होता है देखो अभी हमने बताया थे माधूरी गुड का प्रयोग होता है वो किस रस में होता है तो माधूरी का प्रयोग आपका किस में हो जाएगा भई तो आपके जो वासल अथर के सिक्ते स्रंगार रस आपका होता है यहाँ पर इसका प्रियोग हो जाएगा स्रंगार रस में हो जाएगा ठीक है और अगला प्रसनाव का दिया है कि जब रस के सभी संकट तत्तो अपने विशिष्ट गुड़ों को त्याकर समान ने हो जाते हैं तो इस हिस्थिद्धियु क्या कहते हैं तो जब रस के सभी संकट जो आपके तत्तो होते हैं विशिष्ट गुड़ों को त्याकर समान हो जाते हैं तो ऐसी सित्तिय में आपका साधरनी करन होता है यह थोड़ा साब के लिए बिल्कुल नया होगा यह साधार निकला उता है या बिल्कुल आपका नया है ठीके बिल्कुल नया है अगला दिया है कि करूणरस को रसराज की उपाधी किस ने दिया है देख लिए बढ़ी एक सुनों नमबर तो याद रिखे गरुणरस को रसराज की उपादी दिया है या विए ती बहुर्भूती ने दिया है देखें इसकर स्क्रिण सर्ट लेजिए होता है यहां पर रस आपका कौनसा है तो यहां पर रस आपका वासल रस है ठीके वासल रस आपका है ओप्यर्ण बी बी नमबर इसके निसार लिज़ेगा आपका बी नमबर वासरस हो जएगा अगले प्रसको आते हैं प्रस्टाप से गला पूछा गया है कि जब पहुंची चपला बीच धार छिप गया चांदनी का कगार में रस आपका कौन सा है तो इसके पहले भी आपका गरनी आपको मिल चुका है तो जवाब यहाँ पर आपका स्रंगारस आपका हो जएगा और अगले प्रसको आते हैं प्रस्टाप से गला पूछा है कि भूसन बसन विलोकत से के प्रेम विवस मन कमपे पुलकतन में आपका जो रस है आपका कौन सा है एक से चौधा नंबर में तो यहाँ पर भूसन बसन विलोकत से के प्रेम मतलब विवस हो गया है तो विवस हो गया तत के सकते हैं अगर अपने स्राम से पूछा गया है मधुवन तुम कत हरत हरे बीरा बियोग स्याम सुन्दर के धाठे क्यों न जरे में आपका जो रस है आपका कौनसा है तो यहां पर आपका कौनसा हो जएगा तो आपका यहां पर कह सकते हैं जो को बियोग का वर्डन है ब्योग आपका वर्डन है और ब्योग किसमी मिलता है तो संगारस के अंदर आपको मिल जाएगा ठीक है ना संगार का जोग आपको दूसरा प्रहणा अपसे पूछा गिया है कह रहा है देख सुदामा की दीन दसा कारुणा करके करुणा निधिर होए हरा बरा है ना सदावारी question है सिम्पल सी बात है आप जवाब लगा सकते हैं option कहाँ पर चला जाएगा option अब का यह होजएगा यह आपका करूडरस आपका होजएगा ठीक है कौन सा भई करूडरस आपका होजएगा ठीक है अगला प्रसन आपका दिया गया है कि अभी तो मुकुट बंधा था मात हुवे कल ही हल्दी के हाथ खुले भी ना थे लाज के बोल खिले थे चुम्मन सुनि कपूल हाई रूख गया यही संसार बिना सिंदूर अनल अंगार तो उधारन से आपको ऐसी इस्तिती पता चलना है कि अभी अभी साधी होई है और अभी अभी उसका पती डेथ हो गया है तो ऐसी इस्तिती में हम लोग क्या बोलेंगे भी तो ऐसी इस्तिती में बोलेंगे करुन करंदन ठीक है ना उप्सन कहां पर जाएगा करुन रस हो जाएगा है ना चलिए अगरा प्रस्णाप का दिया गया है कि मैं सत्य कहता हूं सखे सुकुमार मत जानो मुझे ये अमराज इसे भी युद्ध में प्रस्तु सदा मानो मुझे तो भई ऐसा कोई बेक्ती होगा ये अमराज से लड़ने की हिम्मत रखता हो और अगर हिम्मत रखता है है ना तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे बीर रस क्या बोलेंगे भई उसे बीर रस की उकमा देंगे option आपका बीर रस ठेके आगरा प्रस्णाप से पुछा गया है उधो म स्रंगार रस्में आपका आजाएगा क्लियर हो गया चलेए अगला प्रस्णाप से पूछा गया है कि मन की उत्पत वेदना मन ही मन भैती थी चुप रहकर अंतर मन में कुछ मौन बेथा कहती थी यहाँ पर आपकी जोवका है कौनसा है और मन की उत्पत की बात किया है तो जव ओसा हो जाजाए अपका हो जाएगा यहाँ पर आपका बलश्त चुपकर अंतर मं से कहती थी यहाँपर को जाएगा यहाँ पर आपका आपका करूरल रस तो यहाँपर आपका बी का है करूण रस ठीक है ठीक है अगला है तंबूरा ले मंच पर बैठे प्रेम प्रताप साज मिले 15 मिनट घंटा भर आलाप घंटा भर आलाप राग में मारा गोता धीरे धीरे खिसक चुके थे सारे शुरोता देखो यहां पर आप से कह रहा है कि जो रामलीला नौटंकी वग इनकल कर केसं टो यहां पर आपको हो जाएगा इसे शाहिए और इसे अच्छा टोड़ी अच्छ नहीं है घंट रिर रस से परपक नहीं है ये दूसरे ही रस में आपके मगन हो चुके हैं है ना वैसे सिकंदर महान का एक नाम ही अलग होता है नाम सुनते ही अपके अंदर बोड़ी में एक जन्नाट से पैदा हो जाती है चले अगला है साजी चतुरंग सैन अंग में उरग धरी साजी चतुरंग सैन अंग में उमंग धरी सरजा सिवाजी सरजा सिवाजी जंग जीतन जीतन चलत है में ये दो दिया गया है इसमें जो आपका बीर्रस है ठीक है जीतने की बात है सिवाजी की बात है और लड़ाई की बात है तो भी नमर आपका होज़ेगा भी इड्रस ठीक है अगला प्रस्ण आपका दिया गया है कहरा आपसे उल्टा नाम जपै जग जाना बालमी की भै ब्रह्म समाना तो भी या बालमी की है इन्होंने उल्टा नाम होना बुला था कि भै राम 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 रा पुछा गया है आप से कह रहा है कि जब मैं था तब हरी नहीं अब हरी है मैं नहीं अब अंधियारा मिट गया जब नहीं यहाँ पर आपका सांतरस हो जएगा और कोई बात नहीं है ना ब्लॉक नहीं करते ही कोई दिक कर नहीं है चले आखिल भुवन चर अचरज सब हरी मुख में लखिमातु चकित भई गदगद वचन विक्सित दरभ पुलक यहाँ पर जवाब क्या हो जएगा तो जवाब क्या वनेगा भई यहाँ पर सही जवाब क्या हो जएगा जवाब आपको कौन सा हो जएगा 139 नंबर 139 को अप्शन B यहाँ पर आपका अद्भुद क्योंकि यहाँ पर दे दिया है अखिल भुवन और अच्रज सब हरे मुख म लखिमातू चकित और चकित है चकित सब्दाब देगा है आपका अद्भुत्रस अपका यहाँ पर हो जाएगा ठीक है चले अगला प्रस्णाप का दिया गया है यहाँ वादुई बालक देखा मति भ्रम मोर की आनवी सेसा देखी राम जान की अकुलानी प्रभुध्धस दीन यहाँ पर आपको पता चल गया है कि 130 को आपसण 2 होज़ेगा अद्भुत्रस होजएगा एगला प्रस म्रिश कहे ओड़ा प्रस जोचा गया है यहाँ पर कोटी लिकाली आरह एंवर पहन फैलाए यह जमानेक सर रहा था ब्हयान आपकी उप स्बो遊戲 होजएगा तक है बेनमबर ठीक है चले आप अगले प्रिस्ट को आते हैं प्रिस्टाप से एकला पूछा गया है कि रहें नैनों को रोने दे मन संकीर ना बन प्री बैठे हैं आँखों से ओजल हो गए हैं नहीं वे कहीं यहीं बैठे हैं पैठे हैं इस प्रंक्ती में कौन सा रहसा है तो 132 को अगला प्रस्ट आपका दिया है निश्टिन बरसत नयन हमारे सदार रहित पावन रितू हम पे जबते स्याम सिधारे मतलब वहीं आपका उद्धो वाला दे दिया कि भईया हर एक रितू आई चली गई है ना आखों के आसू जो आपके लगातर बहते रहें बरते रहें ले तक पधार ये नहीं है ठीके तो आपको जवाब हो ज़या कौन से 136 में कौन होका विया तो 136 को उपसन राइट आपका जवाब यहां पर आपका B यहां पर संगा रस और संगा रस का दूसरा पार्ट होता है वियोग वाला है ना तो आपका B हो जजएगा अगला प्रस्टम आपका दिया गया है किस रस्में संचारी भावों को आत्म साह करने की सामर्थ होती है तो यह होती है आपके संगारस में ठीक है किस में होती है संगारस में होती है option 5 शे का जेगा जो भी नया point मिले आपको तुरंत इसका screenshot लेना है यहां पर आपका दिया है इस्थाई बहुत जागरत होने पर होने वाली सारी दिक चेस्टाओं को कहा जाता है यहां पर दिखे इस्थाई बहुत जागरत होने पर होने वाली सारी दिक चेस्टाओं को कहा जाता है यहां पर जवाब दिजेगा चलिए तो जवाब आपका हो जाएगा यहां पर 149 को अप्शन राइट अपका बी यहां पर आपका अनुभाव हो जाएगा जिन प्यंक्तियों को पढ़कर मन में ममता के भाव आएं तो वहां किस रस की निस्पति होती है यहां पर 140 का जवाब क्या बनेगा तो देखे यहां पर जिन भक्तियों को मन में पढ़कर ममता का भाव और जब ममता का भाव आता है वहां पर आपका वासल होता है और सब्सक्राइब करें ठीके तो वाक्यम रसात्मकम काब्यम या कथन किस नत्का है जो लोग पहले बार प्रफन आपका है आपके साहित दरपन का है ठीके किसका यह जो आपका है यह साहित दरपन में पॉइंट आपका दिया गया है जो कि हमने बेसिक में आपको बताया भी था ठीके अगला प्रसन आपका दिया गया है सांतरस की निश्पत्ति कब होती है सांतरस सांतरस की निश पत्ति आपका हो जाती हैं मतला पूरी तरीके से कह सकते हैं कि उसके अंदर की ढख आना करते रहे ना तो까हेंigos करते रहें तों इस फिर से वहीं पर गया की सिरप पर मतलब के सिख्ते ही कोई तरीके से सब और वाइज कुणकर आ रहे हैं तो इसी मी क्या होता है पर अजीब लगता है जिसे हम लोग बोल देएं कि हां परилась सोज्भाज होजेगा रेमन आज परिच्छा तेरी सब अपना सौभा के मनावें दरस परस नी संदेश पावें उधारक चाहें तो आवें यहीं रहें तो आवें यहां पर जो रस है आपका 144 वाले में जवाब भी होजेगा यह ब्योग संगार में ठीके इसमें कौन सा है आपका ब्योग संगार है option B यहां पर ब्योग संगार आपका हो जएगा ठीके और अगला प्रसनाप से पूछा गया है प्रसनाप से कह रहा है बहिए आप किसी के कमेंट उपर धोखा मतलब वो मत करिए है ना तो यह तो कैसे क्या अपने स्टीकर वगरा भेज रहे हैं जब कहते हैं कि रस की उत्पत्ति ऐसी इस इस स्थिदिम पोहँच जाए जब सीमा से परे हो जाए तो फिस लोगों को भी हटा जाता है न लेकिन ऐसे क्या है उसको अनंद एक मिल आ है एक प्रिवस्तु अथवा ब्यक्ति आदिके अनिस्टिकी असंख्या या इसके विना से हर्दय को जो छोब पहुंचता है है हर्दय को जो छोब पहुंचता है तो ऐसी इस्तिती में जो रस होता है कौन सा होता है तो अनिस्टिकी संख्या दिया है ना और जवाब आपका जो हो जाएगा कौन सा C यहाँ पर करूड रस आपका होजएगा छो भैतु करूड होजएगा सी नंबर करूड रस आपका होजएगा अगला प्रसना आपका दिया है माधूर रुगुण किस रस में होता है माधूर रिगुण तो माधूर अभी हमने बताया था कि माधूर मिलेगा किस में तो आपका जहां पर आपका क्या होता है भई आपका होता है जो संयोग स्रंगार तो यहां पर जो आपका दिया है 46 में आपका ड़ी याद रखेगा कि आपकी गुण तो तीन ही होंगे तीन होंगे और रसों में आपके प्रियोग होंगे तो यह रस होते हैं तो इसका नोट कर लीजेगा कि सांतरस करूरस और संगारस इन में आपको होता है माधुर गुड और ओज गुड होता है आपके बीरस वाले में ठीक है गुड मॉनिंग गुड मॉनिंग अगरा प्रस्णाप का दिया है मैया कावी बढ़े चोटी कितनी बार मुई दूद पियत भई या अजहू है चोटी तू जो कही बलकी बेनी जो है लंबी मोटी काढ़त गुहत नहावत ओज़त नागिन सी भूई लोटी है ना तो आपको पता है कि ये क्रस्ण भगवान कहे रहे हैं कि मता जी इतनी बार तो इसी स्थिति में आपको पता है कि आपको सेयों आपको वासर रस हो जाएगा और कभी यहां पर वासर रस समझ में आ गया चलिए अगला प्रस्ण से कह रहा है कि नभ में जड़पत बाज लखी मुल्यू सकल प्रपंच कंपित तन ब्याकुल नयन लावक हीलो ना रहां पर यहां पर बाज्स सब्द आया है इस्थार्थारिस में तो आपको यहां पर भ hayırनट्रस आजएगा इसका जवाब कहां पर आएगा भैनट्रस आएगा और अगले परिसको आते हैं प्रस से इकला पूछा गया है कि अचारे भरत्र ने किस रस को अतरा हो दा कर रस माना सबें रस से पूर्ण काभवियें किस गुण के दिखता होती है और बीर रस आचुका है बीर रस आचुका है तो आपको जवाब कहांपर पहुंचना है ओज में पहुंचना है तो आज आपको ये पॉइंट तो किलियर हो गया है कि जब भी आपको क्या मिले बीर रस तो आपको ओज गुड़ोगा है ना तो पॉयंट आपको समझ में आ गया होगा अगर पहली बार भी पढ़े होंगे तो आपका होगा और दो कुर्षण आपके बचें हैं कर रस सिधान्त के आद प्रवर्तक कौन थे तो आपका जवाब हो जाएगा भरत मुनी थे ठीके कौन थे भई भरत मु अगला दिया गया है कि रसाचार्यों के अनुसार इस्थाई भाओं की संख्या कितनी है अरहत जो मुनी है उन्हों ने कैसकते हैं रस की जवाब के आचार है उन्होंने इस्थाई भाओं की जो संख्या मानी हो कितनी मानी है तो यहाँ पर जवाब क्या हो जएगा तो लोगों किसे बोलते तब बोलते हैं हमरे कितने हैं तब आपके आठ बोलते समझ में आ गया चले अगला प्रस्ण आपका दिया है कि मैं महावीर हूँ पापड को तोड़ सकता हूँ गुस्सा आ जाए तो कागज मरोड सकता हूँ यहाँ पर पूछा है कि कौन सर्रस है और इसका जवा को रादे रावे सभी को धन्यवाद सभी को धन्यवाद गुड मॉनी सभी को